दोस्तो OnePlus 7 के आच चुके काफी सारे leaks और काफी strong leaks आके आये हैं क्योंकि अब मैं बदाना चाहता हूँ कि कुछ ऐसी website से जिनकी जो leaks हमीशा से काफी prominent रहे हैं काफी strong रहे हैं और उनकी जो leaks निकल के आते हैं क्या triple camera होगा की नहीं होगा बैटरी कितने mh की होने वाली है screen size कैसा होने वाला है तो इस वीडियो में बिल्कुल end तर देखेगा मैं हूँ आपका दोस्त और होस्त संदीप चानल का नाम है digital indian channel with the wife factor बिना मखगवाई वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं और दोस्तो आगे बढ़ने से पहले एक support आपका बनता है वीडियो को कर दीजे लाइक और चानल को कर लिजे subscribe बात करते हैं वन प्लस 7 के बारे में तो दोस्तो सबसे पहले तो operating system की बात कर लेते हैं आपको Android 9 आपको मिलने वाला है पाई का support आपको देखने को मिल जाएगा डिस्प्ले की अगर बात करें तो आपके डिस्प्ले साइज काफी बड़ा होने वाला है 6.5 इंचिस का आपको डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा Qualcomm Snapdragon 855 का इसंदर आपको auto-core pressure मिलने वाला है यानि की बिलकुल latest gaming अगर आपके बहुत जबर्दस होने वाली है 6 GB वेरियंटस की शुरुवात होगी और 128 GB इंटरनल स्टोरिजस की शुरुवात होगी Camera segment के अगर बात करें तो rear में आपको 3 camera का support मिलने वाला है 24 MP का आपको front camera देखने को मिलने वाला है और battery के अगर बात करें तो 450 image की आपको massive battery मिलने वाली है अगर special features की बात करें तो on screen fingerprint scanner आपको मिल जाएगा साथ में face unlock मिल जाएगा और दोस्तो 3.5 M jack की होगे वापसी OnePlus 7 के अंदर और price जो है वो OnePlus 7 का 39,000 रुपीज से शुरुवात होने वाली है दोस्तों याथ है आपको ये phone जो है वो launch होगा था लगबग 18,000 रुपे में flagship killer का नाम इसको दिया गया था और flagship killer से धीरे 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 flagship की तरफ जा रहा है मैं उमीद करता हूँ कि Xiaomi का जो Poco 2B वो आएगा और वो 20,000 की रेंज में 855 लेके आएगा तो definitely वो बनेगा असली flagship killer हलांकि OnePlus 7 वोले OnePlus की रेंज हमेशा से जबरस रही है आपको value for money हमेशा देखने को मिलती है और जो specs आपको देखने को मिलते है वो उस price को हमेशा justify करते है तो OnePlus 7 जो है वो भी ऐसा कुछ करने वाला है एक कुछ interesting बाते हैं जो आपके साथ share करता हूँ BBK electronics जो है उसी के अंडर में OPPO, Vivo और OnePlus आता है तो OnePlus में मैंने एक चीज़ नोट करे है कि जो Vivo और OPPO के अंदर जो चीज़ successful हो जाती है तो वो थोड़ा थोड़ा उन में से उठा लेता है ऐसे में ही अब की बारी जो है OnePlus 7 के अंदर आपको देखने को मिलने वाला है जो पॉप अप कैमरा है वो OnePlus 7 के अंदर आ रहा है जी हाँ लेकिन एक मेरा डाउट भी उसके अंदर रहेगा कि जो face unlock है कहीं उसकी speed के थोड़ी बहुत कम तो नहीं हो जाए क्योंकि जितने दिर हम सामने रखेंगे ये pop-up camera होगा उतनी दिर या तो उनको speed जो है वो काफी तेज रखनी पड़ेगी अपने pop-up camera की और शायद OnePlus हमेशा से बहुत minor-minor चीज़ों पर ध्यान रखता है तो definitely इसकी speed काफी तेज होगी face unlock की instantly ऐसा होगा ना कि हम देखते हैं वैसी instantly चला जाएगा पर हमेशा वेक अप इसको करना पड़ेगा इन display fingerprint तो आपको मिलने ही वाला है 40,000 के अंदर काफी अच्छी configuration आपको मिलेगी 855 की processor के साथ बहुत सारी उमीदे मेरी इस phone से बन गई है देखते हैं दोस्तों कैसा होगा ये phone वीडियो को like जरूर कीज़ेगा और चैनल को subscribe कीज़ेगा OnePlus 7 की सारी updates और daily tech videos तो इस पर आपको मिलती रहेगी